तो विराट कोहली ने बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। आपको बता दें कि विराट कोहली के बल्ले से शतक निकला है और कई दिनों के बाद ये शतक निकला। आपको बता दें कि टेस्ट मैच में लंबे समय से जो फैंस है वो इंतजार कर रहे थे कि कब विराट कोहली के बल्ले से शतक निकले, लेकिन 2019 के बाद अब 2023 है और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ विराट कोहली का ये शतक देखने को मिला। शानदार ये शतक और इसके साथ ही कई रिकॉर्ड विराट कोहली ने अपने नाम कर लिए हैं। आपको बता दें कि इससे पिछली बार 2019 में बांग्लादेश के खिलाफ टेस्ट मैच खेला जा रहा था, जिसमें विराट कोहली ने शतक जमाया था। 2019 के बाद अब ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक बार फिर से शतक जमाया है, यानी कि कुल 1206 दिन बाद विराट कोहली के बल्ले से ये शतक निकला है। इसको लेकर फैंस बहुत उत्साहित और बहुत खुश हैं। आपको बता दें कि अब इस शतक के जमाने के बाद कई रिकॉर्ड विराट कोहली के नाम, जिसमें से एक रिकॉर्ड ये है कि विराट कोहली अब ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ शतक जमाने में सुनील गावस्कर के बराबर पहुंच गए हैं। तो वहीं विराट कोहली का ये पिचहत्तरवां अंतर्राष्ट्रीय शतक है टेस्ट मैच में, जिसमें अब विराट कोहली पिचहत्तरवां सबसे तेज शतक जमाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। इससे पहले ये रिकॉर्ड क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर के नाम था। उन्होंने पांच पारियों में पिचहत्तरवां शतक जड़ा था, जबकि विराट कोहली ने जो मुकाम हासिल किया है वो पांच पारियों में ही कर लिया है। हालांकि अब क्योंकि टेस्ट मैच में भी विराट कोहली की वापसी हो गई है और इस वापसी को लेकर फैंस बहुत खुश हैं और बहुत सारी शुभकामनाएं विराट कोहली।